आज हम बनाने जा रहे हैं golden milk इसके लिए हमने ये एक कप coconut milk लिया है इसमें हम dairy milk का use नहीं कर रहे हमने coconut milk लिया है ये homemade है इसका video link आप screen पे देख सकते हैं coconut milk को direct गरम नहीं करते क्योंकि ये गरम होने के बाद गाड़ा हो जाता है इसलिए इसे हम double boiler method से boil करेंगे तो ये हमने एक पतीला लिया है उसमें पानी डाला है गैस को फुल पे कर देंगे और पानी में एक उबाला में देंगे पानी अच्छे से boil हो गया है अब गैस को बंद कर देंगे और इसके अंदर एक छोटा पतीला रखेंगे और इसमें दूद डालेंगे पतीले को पानी में ही रखा रहने देंगे और थोड़ा सा जब गरम हो जाएगा तो इस पतीले को निकाल लेंगे ये double boiler method है जो की इस तरह से किया जाता है कोई भी plant milk हो उसे ऐसे ही double boiler method से ही गरम करना चाहिए दूद हलका गरम हो गया है ऐसे उंगली से चेक करके देख लेंगे अब इसे बाहर निकाल लेंगे दूद को हम अब कप में डाल देंगे अब इसमें ये half teaspoon हल्दी डालेंगे 1-8 teaspoon दालचिनी पाउडर half teaspoon धागे वाली मिश्डी ये optional है अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं और 1 pinch काली मिर्च डालेंगे इसमें काली मिर्च जरूर डालिए क्योंकि काली मिर्च हल्दी का effect बढ़ाती है अब इन सब चीजों को अच्छे से mix कर लेंगे हमारा golden milk तयार हो गया है ये inflammation को कम करती है सर्दी खांसी बुखार में भी काफी राहत देती है इसके और भी बहुत सारे health benefits हैं जिने हम अगली slide में आपको दिखाएंगे तो आप इस milk को जरूर ट्राइ कीजिए और हमें अपना feedback दीजिए आपको देखिए इसके दोज दीए इसके रिन्यवफ को द रhmen जर आपको डर रिन्स